तो वो टीम कभी भी आपको धोखा नहीं दे सकती। और, और जब आप इस 80-20 के फार्मूले को, अगर आपके पास एक अच्छी अर्निंग होगी तो उस अर्निंग से कभी भी अपनी परफॉर्मेंस के हिसाब से अपने passion को अपना profession. This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं ना, वो हम में से हर व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अपने field के master कैसे बने। हर व्यक्ति ये चाहता है कि वो जिस भी field में जाए, जिस भी इंडस्ट्री में जाए, वहाँ मास्टरी कर ले बिल्कुल, और वहाँ पर एक्सपर्ट हो जाए और नंबर वन पर काउंट हो। तो आज इसी बारे में हम बात करने वाले हैं। Economics Times of India and US Census Bureau का एक सर्वे हुआ और उस सर्वे के अंदर एक रिजल्ट आया और उस रिजल्ट के आंकड़े सुनने के बाद मुझे लगा कि मुझे इस विषय पर वीडियो बनानी चाहिए। उन्होंने ये बताया कि इंडिया जैसे देश में ग्रेजुएट होते हैं, इंजीनियर होते हैं, आर्किटेक्ट होते हैं, actor, singer, dancer, YouTuber, stand up comedian, आप किसी भी passion या profession में हो, 90% लोग की जो परफॉर्मेंस है ना, वो हमेशा डाउन रहने वाली होती है। वो कभी भी अपनी परफॉर्मेंस के हिसाब से अपने passion को अपना profession नहीं बना पाते। उसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। जब उन कारणों का अध्ययन किया गया तो ये पता लगा कि बहुत सारी ऐसी कमियां हैं जिसकी वजह से लोग अपने field के master नहीं बन पाते। यदि आप अपने field के master बनना चाहते हैं ना, तो आपको बहुत सारी बातों पर ध्यान देना होगा और उसको अपने profession और अपने passion में शामिल करना होगा ताकि आप भी अपार सफलता हासिल कर सकें। आप बहुत सारे motivational स्पीकर्स को सुनते हैं, यूट्यूब वीडियोस देखते हैं, motivational बुक्स पढ़ते हैं, motivational कंटेंट पढ़ते हैं। वहाँ पर हमेशा ये कहते हैं कि भाई आपके passion को ही अपना profession बनाएं और कहते हैं कि follow your passion, do what you love. आप वो काम करें जिससे आप प्यार करते हैं, आप वो काम करें जो आपका passion है, आप अपने passion को ही अपना profession बनाएं। लेकिन दुर्भाग्यवश 90% लोग अपने passion को अपना profession नहीं बना पाते। इसीलिए ज़रूरत है बहुत सारी बातों को समझने की। अगर आप अपने passion को अपना profession बनाना चाहते हैं ना, तो ये स्टेटमेंट है do what you love, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। आप वो करें जिससे आप प्यार करते हैं, जिससे आप प्यार करते हैं। लेकिन उसके पीछे एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, लव what you do. आप उस चीज़ से भी प्यार करें जो आप करते हैं। मतलब वर्तमान में आप जो काम कर रहे हैं ना, यदि आप उससे प्यार नहीं करते तो आप अपने passion को फॉलो करने के लिए कैसे समय निकाल सकते हैं और कैसे सफलता हासिल कर सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि स्मार्टली फॉलो your passion. ये नहीं है कि आप अपने passion को ब्लाइंडली फॉलो कर रहे हैं, सब कुछ छोड़ दिया, बहुत क्रेजी हो गए हैं और अपने passion में सफलता हासिल करने के लिए केवल प्रयास किए जा रहे हैं। दुनिया के सफलतम लोगों का जब अध्ययन किया गया तो ये पता लगा कि वो सफल लोग भी अपने passion को अपने profession में ले जाने से पहले किसी न किसी ऐसे काम में थे जो उनको पसंद नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने काम से प्यार करते थे। जैसे नवाजुद्दीन सिद्दीकी, पंकज त्रिपाठी, मार्क जुकरबर्ग, एप्पल के फाउंडर स्टीव जॉब, आयुष्मान खुराना, बोमन ईरानी, देवानंद, इनमें से बहुत सारे लोग अलग समय अलग समय पर अलग अलग field में थे। कोई रेस्टोरेंट में शेफ़ था, कोई वेटर था, कोई सिक्योरिटी गार्ड की जॉब करता था, कोई बस कंडक्टर था, अलग अलग बंदा अलग अलग profession में था। किसी के कॉलेज ड्रॉप आउट थे। तो कॉलेज ड्रॉप आउट होने का मतलब ये नहीं है कि उन्होंने सबसे पहले कॉलेज को ही ड्रॉप आउट कर दिया और बाद में अपने passion पर काम किया। वो अपनी सफलता के लिए सबसे पहले अपने passion पर काम करते गए और जब उनका passion इतना स्टेबल हो गया, इतना सक्सेसफुल हो गया, तब उसके बाद उन्होंने कॉलेज या स्कूल ड्रॉप आउट किया या अपनी प्रीवियस जॉब को छोड़ा। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आपको स्मार्टली डिसीजन लेना है। इसके लिए हमें करना क्या है? स्मार्टली फॉलो your passion. और स्मार्टली फॉलो का मतलब क्या है? सबसे पहले फोकस करो आपकी अर्निंग पर। अगर आपके पास एक अच्छी अर्निंग होगी तो उस अर्निंग से आप अच्छे तरीके से सेविंग कर पाएंगे और अपनी उस सेविंग को इन्वेस्ट कर पाएंगे कहाँ पर? अपने passion को पूरा करने के लिए। इसीलिए don't be play like a crazy, एकदम से पागल ना हो जाए अपने passion के पीछे। सबसे पहले प्ले लाइक अ चैंपियन। और प्ले लाइक अ चैंपियन हमें क्या बताता है कि सबसे पहले अर्निंग करें, अर्निंग से सेविंग करें, सेविंग को इन्वेस्ट करें अपने passion पर। और जब आप अपनी सेविंग को अपने passion पर इन्वेस्ट करेंगे तो धीरे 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 आप में निखार भी आएगा और आपको ग्रोथ मिलना शुरू हो जाएगी। साथ साथ पॉलिश योर आर्ट। आप ये ना सोचें आपने परफेक्शन हासिल कर लिया है। जो भी काम आप कर रहे हैं ना, उसमें पैरेटो प्रिंसिपल को फॉलो करें। और पैरेटो प्रिंसिपल हमें क्या कहता है? एटी ट्वेंटी का फॉर्मूला कहता है। मतलब एट्टी परसेंट जो रिजल्ट हैं वो केवल ट्वेंटी परसेंट एफर्ट से आते हैं और ट्वेंटी परसेंट रिजल्ट्स के लिए हमें एट्टी परसेंट फोकस करना पड़ता है। इसीलिए इंपॉर्टेंट क्या है, अपनी आर्ट को पॉलिश करें। कभी भी ये ना सोचें कि आपको सब कुछ पता है। और जब आप इस एटी ट्वेंटी के फार्मूले को इस्तेमाल करेंगे, अपना मैक्सिमम समय अपने passion को फॉलो करने के लिए अपनी अर्निंग को बढ़ाने पर लगाएंगे, तो आप आसानी से वो पैसा इन्वेस्ट भी कर पाएंगे अपने passion पर। और एक समय ऐसा आएगा जब आपका passion आपको पैसा कमा कर देगा और वो सही समय होगा उस जॉब को छोड़ने के लिए जिसको आप पसंद नहीं करते हैं। And the next important thing, don't think you know everything. आप सब कुछ जानते हैं ना, ऐसा कभी ना सोचें। आपके अंदर जो passion है उसमें निरंतर अपग्रेड होने की संभावना है। कभी ये ना सोचें कि आपको जो आता है वही सब कुछ है, वरना एक बार देख लें उसी field में आपसे ज़्यादा एक्सपर्ट लोग आपसे ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, आपसे ज़्यादा अर्न कर रहे हैं, आपसे ज़्यादा नेम फेम हासिल कर रहे हैं। इसीलिए ज़रूरी है चीज़ों को सीखने और समझने की। Learn what you don't want to learn. वो चीज़ भी आपको सीखनी होगी जो आप सीखना नहीं चाहते। फॉर एग्जाम्पल, आप एक अच्छे यूट्यूबर बनना चाहते हैं, यूट्यूब पर अच्छी वीडियोस बनाना चाहते हैं, अपना कंटेंट डिलीवर करना चाहते हैं, लेकिन आपको सीखना क्या होगा? इनिशियल फेज पर अपने बजट को मेंटेन रखने के लिए, अपने कम बजट से सर्वाइव करने के लिए आपको वॉइस ओवर आर्टिस्ट का काम भी करना होगा, आपको ग्राफिक डिजाइनिंग का काम भी करना होगा, आपको एडिटिंग का काम भी करना होगा, आपको डिजिटल मार्केटिंग की नॉलेज भी चाहिए होगी। जब आप ये सारी चीज़ें जो आप करना नहीं चाहते लेकिन अपने passion को परस्यू करने के लिए ये सब काम आपको करना पड़ेगा, और एक दिन जब आपको उससे सफलता हासिल होने लग जाएगी तब धीरे धीरे आप अपनी टीम को हायर कर पाएंगे। और दूसरा महत्वपूर्ण बेनिफिट क्या होता है, जब आप अपने field में हर डिवीज़न को जानते हैं, हर चीज़ में एक्सपर्टीज़ हासिल कर लेते हैं, तो आपके आने वाली टीम भी आपको किसी तरह से बेवकूफ़ नहीं बना सकती। आप आसानी से उसका इंटरव्यू ले सकते हैं, आप आसानी से उसके किए गए काम को वेरीफाई कर सकते हैं और काम को अपग्रेड करने की सलाह दे सकते हैं। इसीलिए get into step by step, हमेशा किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं उसके स्टेप्स। जैसे मैं मेरी मॉड्यूलर किचन इंडस्ट्री में सब कुछ जानता हूँ, I know designing, I know I know sales, I know marketing, I know production, I know how to install kitchen. तो पूरी की पूरी टीम को हायर करने के लिए भी ना मैं एक बार में समझ जाता हूँ कि कौन व्यक्ति उस काम के लिए कितना काबिल है। क्यों? क्योंकि बेस स्टडी मैंने की हुई है। ठीक उस तरह से आप जिस भी field में जाना चाहते हैं, अगर आप एक वेबसाइट डेवलपर बनना चाहते हैं तो डिजिटल मार्केटिंग भी आपको आनी चाहिए। अगर आप एक अच्छे डिजिटल मार्केटर बनना चाहते हैं तो अच्छा कंटेंट राइटिंग भी आपको आनी चाहिए। अगर आप अच्छे वीडियो एडिटर बनना चाहते हैं तो आपको साउंड एडिटिंग की नॉलेज भी होनी चाहिए। मतलब एक field से संबंधित जितने फील्ड्स होते हैं, जब आप उनकी नॉलेज को ग्रैब करते हैं तो एक समय पर तो वो टूल के रूप में आपके साथ होती है, और एक समय पर जब आप उस टीम को हायर करते हैं तो वो टीम कभी भी आपको धोखा नहीं दे सकती और बेवकूफ़ नहीं बना सकती। और अचानक पड़ने वाली समस्या में भी आप अपनी प्रॉब्लम का खुद सॉल्यूशन कर सकते हैं। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सेम एज फ्रेंड्स, business में अगर आप लीडर बनना चाहते हैं, business में एक्सपेंशन लेना चाहते हैं, तो ज़रूरत है चीज़ों को सीखने और समझने की, जॉब के साथ साथ अपने passion को ज़िंदा रखने की और धीरे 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 उसमें इन्वेस्ट करने की। इन्वेस्टिंग के लिए ज़रूरत है सही अर्निंग की, और अर्निंग के लिए ज़रूरत है वर्तमान में सही काम की। इसीलिए अपने वर्तमान के काम को भी प्यार करें passion के साथ साथ। business से रिलेटेड कोई भी वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।